Hey everyone, welcome to new video. आज हम लोग पढ़ेंगे Cell के बारे में, जिसे हिंदी में कोशिका कहते हैं। कोशिका यानी Cell. सो स्टार्ट करते हैं आज का इस क्लास को, जिसमें हम लोग Cell के बारे में पढ़ेंगे। सो समझते हैं कोशिका के बारे में। कोशिका यानी इंग्लिश में कोशिका को Cell बोलते हैं। Cell सबसे पहले इसका डेफिनेशन को समझेंगे, फिर आगे कोशिका के बारे में समझेंगे। कोशिका, इसका डेफिनेशन है जीवन की क्रियात्मक एवं संरचनात्मक इकाई को कोशिका कहते हैं। जीवन की क्रियात्मक एवं संरचनात्मक इकाई इसलिए कहा जाता है क्योंकि कि कोई भी organism का, किसी भी जीव का शरीर जो बनता है वो कोशिका का ही बना हुआ होता है। सबसे सूक्ष्म organism जो होता है वो होता है Cell. Cell के भी अंदर में उससे भी सूक्ष्म organism होता है, अलग-अलग organism होता है Cell के अंदर में। लेकिन शरीर, किसी भी शरीर का जो मेन सूक्ष्म अंग होता है उसे Cell ही कहते हैं। और Cell, बहुत सारे Cell से उत्तक बनते हैं, उत्तक से फिर उत्तक अंग बनाते हैं, उस, इस तरह से पूरा शरीर बनाया जाता है। किसी भी organism का पूरा बॉडी डेवलप किया जाता है। तो ये है एक जंतु कोशिका का स्ट्रक्चर है पूरा। आगे पढ़ेंगे इसके बारे में। और नेक्स्ट है कोशिका का खोज। कोशिका का खोज हुआ कैसे? डेफिनेशन हम लोग समझ गए, किसी भी जीव का क्रियात्मक एवं संरचनात्मक इकाई को कोशिका कहते हैं। उसका खोज कैसे हुआ? कोशिका का सबसे पहला पता रॉबर्ट हुक उन्नीस सोलह सौ पैंसठ में लगाया था। उसके बाद वो जो था से, जिस Cell के बारे में पता लगाया था वो था डेड Cell, लिविंग Cell नहीं था, वो था डेड Cell. रॉबर्ट हुक ने सबसे पहले पता लगाया था, लेकिन किस Cell के बारे में? डेड Cell के बारे में, जो कि एक कॉर्क में था। और दूसरा था एंटोनी ल्यूवेनहॉक, जो कि सोलह सौ चौहत्तर में सबसे उन्नत सूक्ष्म तालाब के जल में स्वतंत्र रूप से जीवित कोशिका का पता लगाया था। ये जो पता लगाया था एंटोनी ल्यूवेनहॉक, ये था लिविंग Cell के बारे में पता लगाया था। ल्यूवेनहॉक जो पता लगाया था ये लिविंग Cell के बारे में पता लगाया था। और जो ये था रॉबर्ट हुक, रॉबर्ट हुक वो डेड Cell के बारे में पता लगाया था सबसे पहले। तो सबसे पहले डेड Cell का जो खोज किया था वो रॉबर्ट हुक ने किया था। उसके बाद सबसे पहले लिविंग Cell जो जीवित कोशिका है उसका जो खोज किया था वो था एंटोनी ल्यूवेनहॉक। लेकिन अगर जब भी पूछा जाए कि सबसे पहले कोशिका का खोज किसने किया तो रॉबर्ट हुक के बारे में ही बोला जाएगा। ठीक है, कोशिका का सिद्धांत, कोशिका किस सिद्धांत पे कार्य करता है, ये है हमारा नेक्स्ट। कोशिका जो है इसका जो सिद्धांत को दिया था वो था स्लीडन और स्वान। इसके अनुसार इसका सिद्धांत है। पहला सिद्धांत है सभी पौधे और जीव कोशिका के बने होते हैं। दुनिया में जितना भी पौधा है, जीव है, सभी कोशिका के बने होते हैं। और कोशिका जीवन की मूल इकाई है। सबसे जो मेन इकाई है किसी भी जीव जीव के लिए, उसका मेन मूल इकाई है कोशिका। ये हो गया। तीसरा है, सभी कोशिकाएँ पूर्वनिर्मित कोशिकाओं से ही होती हैं। अब दुनिया में जितने भी कोशिकाएँ हैं, नए कोशिका जो बन रहे हैं, वो सबसे पहले जो पुराने कोशिका हैं उनसे ही डिवाइड होके बनते हैं। आगे बताएंगे माइटोसिस और मियोसिस कोशिका का विभाजन में। जितने भी कोशिका हैं, जैसे पुराने, जैसे कि हाथ का CELL है, तो ये जो पहले से बना हुआ CELL है उसी से डिवाइड होके फिर नया CELL बनता है। ऐसा नहीं कि फिर से नया CELL अपने आप बनता है। जो पुराना CELL है, निर्मित CELL, पूर्व निर्मित CELL, उसी से डिवाइड होके फिर नया CELL बनता है। ये हो गया कोशिका का सिद्धांत। उसके बाद कोशिका के आधार पर जीव के प्रकार। कोशिका के आधार पर जीव को दो भागों में बांटा गया है। एक है एक कोशिकीय जीव, दूसरा बहुकोशिकीय जीव। एक कोशिकीय सुनने में ही लग रहा है एक कोशिका का बना हुआ होगा। जितना भी एक कोशिकीय जीव है वो एक कोशिका का ही बना हुआ होता है। उसके बाद दूसरा है बहुकोशिकीय जीव। बहुकोशिकीय जीव मतलब एक से अधिक कोशिकाओं से बना हुआ है, इसीलिए इसे बहुकोशिकीय जीव कहा जाता है। एक कोशिकीय जीव में अमीबा हो गया, पैरामीशियम हो गया, क्लेडिमोनास हो गया और जीवाणु जितने भी होते हैं ये सब सिंगल CELL के बने होते हैं, जिसे एक कोशिकीय जीव कहा जाता है। बहुकोशिकीय में होता है फंजाई, कवक जिसको बोलते हैं, पादप, मनुष्य, जंतु। हम लोग जो है मल्टी सेलुलर organism हैं, ना कि एक कोशिकीय जीव हैं। मल्टी सेलुलर organism में बहुत सारा कोशिका मिलकर जीव को बनाया जाता है। जैसे मनुष्य, मनुष्य है तो एक कोशिका का तो होगा नहीं, क्योंकि कोशिका को एक कोशिका इतना छोटा होता है जिसको हम लोग देख नहीं सकते हैं। नेक्स्ट हमारा है, नेक्स्ट हमारा है कोशिका का प्रकार। कोशिका कितने प्रकार के होते हैं? कोशिका मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं। एक होता है पहला प्रोकैरियोटिक, दूसरा होता है यूकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक जो कोशिका होते हैं वो होते हैं अनडेवलप्ड कोशिका, जो कि उतना डेवलप नहीं होते हैं। उसके बाद eukaryote जो होते हैं वो डेवलप्ड होते हैं, बहुत ही ज़्यादा डेवलप होता है पूरा, होता है यूकैरियोटिक कोशिका। अब नेक्स्ट हमारा है कि प्रोकैरियोट और eukaryote में अंतर क्या है। दोनों कोशिका है, कोशिका का प्रकार है, लेकिन दोनों में अंतर क्या है देखते हैं। सबसे पहले प्रोकैरियोट कोशिका में, प्रोकैरियोट कोशिकाएं आकार में बहुत छोटी होती हैं, eukaryote कोशिकाएं आकार में बड़ी होती हैं। ये अंतर है सबसे पहले। उसके बाद कोशिका के का केंद्रक भाग न्यूक्लियर झिल्ली से नहीं ढका होता है। प्रोकैरियोट जो होता है, सिंपल सी बात है, वो तो डेवलप है नहीं उतना। उसके बाद केंद्रीय कोशिका का भाग न्यूक्लियर झिल्ली द्वारा घिरा होता है। इसमें eukaryote में न्यूक्लियर झिल्ली होता है, इसमें न्यूक्लियर झिल्ली नहीं होता, इसको न्यूक्लियाइड बोलते हैं इंग्लिश में। उसका झिल्ली द्वारा घिरे अंगक अनुपस्थित होते हैं। उसके बाद मेन है इसमें कि प्रोकैरियोट जो होता है उसमें nucleus नहीं होता है और eukaryote जो होता है उसमें nucleus होता है। मतलब केंद्रक उसमें उपस्थित होता है, इसमें केंद्रक अनुपस्थित होता है। इसका मतलब केंद्रक इसमें नहीं होता, इसमें केंद्रक होता है। कोशिका विभाजन विखंडन या कोशिका विभाजन बडिंग, बडिंग द्वारा होता है। बडिंग मतलब टूटने से होता है। कोशिका जो बढ़ता है या नया कोशिका जो बनता है वो टूट कर बनता है। उसके बाद कोशिका का विभाजन होता है माइटोसिस और मियोसिस द्वारा, क्योंकि ये डेवलप Cell है, ये जब भी अपना कोशिका को बांटेगा तो ये मियोसिस या माइटोसिस के द्वारा ही अपना Cell को बांटेगा। ये हमेशा एक कोशिकीय जीव में होता है। अभी बताते हैं अनडेवलप्ड है तो कितना होगा, एक ही कोशिकीय जीव होगा, जैसे जीवाणु हो गया। उसके बाद eukaryote जो होता है ये बहुकोशिकीय जीव होता है। तो हम लोगों के शरीर में जो Cell है वो eukaryote Cell है, Cell होते हैं उसे eukaryote Cell बोलते हैं। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है हमारा, नेक्स्ट है कोशिका के भाग। कोशिका में किसी भी कोशिका में सामान्यतः तीन भाग होते हैं, चाहे कोई भी किसी भी तरह की कोशिका हो उसमें मेनली तीन भाग होता है, चाहे eukaryote हो या प्रोकैरियोट हो। जैसे पहला है प्लाज्मा झिल्ली जिसको cell membrane बोलते हैं, दूसरा कोशिका द्रव जिसको साइटोप्लाज्म बोलते हैं, तीसरा केंद्रक nucleus बोलते हैं इसे। अब ये जो कोशिका भित्ति होती है इसे cell wall बोलते हैं। कोशिका भित्ति, इसका कार्य क्या है और ये है क्या, इसको समझते हैं। सबसे पहले सबसे पहले यह पादप कोशिका में सबसे बाह्य झिल्ली है, पादप कोशिका का सबसे बाह्य झिल्ली है। तो ये क्या एनिमल Cell में पाया जाएगा? कोशिका भित्ति cell wall नहीं होता है एनिमल Cell में, यह जंतु कोशिका में अनुपस्थित होते हैं। ये जो एनिमल Cell में होता है ये नहीं होता है cell wall. उसके बाद यह सख्त मजबूत मोटी रचना है, इसे सेलुलोज की बनी होती है। यह जो होता है cell wall मेनली सेलुलोज के बने होते हैं। Cell wall किससे बने होते हैं? सेलुलोज के बने होते हैं। पादप कोशिका कवकों में पाई जाने वाली जितने भी कोशिका भित्ति है काइटिन नामक रसायन की बनी होती है। कवक में पाई जाने वाले कोशिकाएं भित्ति काइटिन नामक रसायन की बनी होती है। ये याद रखिएगा, कवक में कौन सा कोशिका भित्ति बना रहता है? काइटिन नामक रसायन से बना होता है। याद रहेगा, कोशिका भित्ति एनिमल Cell में नहीं पाया जाता, पादप Cell में ही पाया जाता है। अब दूसरा नेक्स्ट है कोशिका भित्ति का कार्य। Cell wall का कार्य क्या है? पहला है कोशिका को संरचना प्रदान करता है। कोशिका का जो एक स्ट्रक्चर बनता है, चाहे वो कोशिका गोल हो या आयताकार हो, वर्गाकार, जिस भी तरह का बनेगा उसका संरचना ये प्रदान करता है cell wall. उसके बाद कोशिका को मजबूती प्रदान करता है। कोशिका मजबूत हो उस, उसका मजबूती प्रदान करता है cell wall. Cell wall की वजह से ही पादप कोशिका मजबूत होते हैं। उसके बाद यह सरंध्र होती है, इसमें विभिन्न अणुओं को आर पार जाने देते हैं। इसमें क्या होता है, छोटा छोटा छिद्र होता है जिससे अणु को आने जाने में आसानी होता है। इससे मरम्मत व पुनर्निर्माण की क्षमता होता है। इसमें जो होता है, इसमें किसी भी टूटे हुए सेल को ठीक करने की क्षमता होता है। नेक्स्ट हमारा है केंद्रक। केंद्रक यानी nucleus. कोशिका का जो मेन भाग होता है, बीच वाला जो भाग होता है, उसी को केंद्रक बोलते हैं, या इसको इंग्लिश में बोलेंगे तो nucleus बोलते हैं। nucleus यह क्या होता है, कोशिका का सबसे महत्वपूर्ण अंग होता है, सबसे मेनली ऑर्गन है ये। कोशिका के सभी प्रकार के नियंत्रण करता है। कोशिका का जो जैसे मनुष्य में ब्रेन है, उसी तरह से ये एक प्रकार का सेल का क्या है, ब्रेन बोल सकते हैं। यह कोशिका का केंद्र कहलाता है, हेड क्वार्टर ऑफ सेल बोल सकते हैं इसको। क्या बोलते हैं, हेड क्वार्टर ऑफ सेल। इसका जो खोज है 1831 में क्या था, रॉबर्ट ब्राउन ने। अब एक ऑब्जेक्टिव आ सकता है इसमें कि कोशिका का जो केंद्रक होता है उसका खोज किसने किया था और कब किया था। तो 1831 में किया था, कौन किया था, रॉबर्ट ब्राउन ने किया था। eukaryote कोशिका में स्पष्ट केंद्रक होता है, जबकि prokaryote कोशिका में प्राथमिक केंद्रक होता है। इसमें नहीं के बराबर ही होता है केंद्रक। उसके बाद इसके ऊपर द्विस्तरीय झिल्ली, केंद्रक झिल्ली, न्यूक्लियर मेम्ब्रेन जिसको बोलते हैं, होते हैं। उसके बाद केंद्रक द्रव जो होता है, केंद्रकाय, न्यूक्लियोलस बोलते हैं, और वो क्रोमिन के धागे होते हैं। उसके बाद क्रोमोसोम या क्रोमेटिन धागे डीएनए के बने होते हैं। क्रोमोसोम या क्रोमेटिन जो होता है वो डीएनए के बने होते हैं। अनुवांशिक सूचनाओं को पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी में जन्म द्वारा जनन द्वारा भेजते हैं। और तीसरा है क्या, डीएनए की जो बुनियादी और कार्य क्षमक घटक को जीन कहते हैं। डीएनए का जो बुनियादी केंद्रक का कार्य, ये सबसे पहले क्या करता है, यह कोशिका के सभी उपपचाय क्रिया को नियंत्रण करता है। कोशिका में जितने भी घटना होता है कोशिका के द्वारा, जिस तरह से ब्रेन हमारा है शरीर का, पूरा शरीर को कंट्रोल करता है, उसी तरह से केंद्रक क्या करता है, कोशिका को, कोशिका का जितना भी अपचायी घटनाएं हैं सबको नियंत्रण करके रखता है। दूसरी बात, यह अनुवांशिक सूचनाओं को एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक भेजने का कार्य करता है। जैसे कि कभी कभी वो होता है ना डीएनए टेस्ट, जैसे कि डीएनए टेस्ट होने से पता चल जाता है कौन किसका संतान है। ये जो है केंद्रक है, इसका मेन कार्य यही है, डीएनए का जो सूचना होता है एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक भेजने का कार्य करता है। ये है nucleus का डायग्राम है पूरा। ये ये हो गया न्यूक्लियोलस, ये क्रोम क्रोमेटिन है, ये धागे के जैसा जितना भी संरचना ये है, ये पूरा क्रोमेटिन है। न्यूक्लियर मेम्ब्रेन मेम्ब्रेन है ये। उसके बाद ये न्यूक्लियर पोर है। दो जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के बीच जो खाली जगह होता है उसी को न्यूक्लियर पोर बोलते हैं। नेक्स्ट हमारा है नेक्स्ट टॉपिक है हमारा कोशिका द्रव्य, जिसको साइटोप्लाज्म बोलते हैं। क्या बोलते हैं? साइटोप्लाज्म। कोशिका का वह द्रव्य जिसमें सभी कोशिकांग पाए जाते हैं, कोशिका द्रव कहलाता है। यहाँ पे इसमें जैविक व कैटाबॉलिक क्रियाएं संपन्न होती है। ये दो भागों में बांटा गया, एक होता है सिस्टोल, दूसरा होता है कोशिकांग। उसके बाद नेक्स्ट टॉपिक है हमारा mitochondria, कोशिका का पावर हाउस बोलते हैं इसको। ये prokaryote में अनुपस्थित होता है। अनडेवलप्ड जो Cell होते हैं, जो prokaryote होते हैं, उसमें ये नहीं होता mitochondria. इसको कोशिका का पावर हाउस कहा जाता है, ऊर्जा घर। कोशिका में पूरा ऊर्जा यहीं से मिलता है, इसी को इसलिए इसको बोलते हैं ऊर्जा घर या पावर हाउस ऑफ Cell, जिसको बोलते हैं mitochondria. ये बहुत बार प्रश्न पूछा जाता है। उसके बाद यह दोहरी झिल्ली वाले eukaryote में उपस्थित होते हैं, आरबीसी को छोड़कर। उसके बाद बाह्य परत चिकनी होते हैं और छिद्र होते हैं, यह अतः परतवलित और इसके का होता है। mitochondria को सर्वप्रथम 1880 में कोलिकर ने देखा था। जो वैज्ञानिक इसको इसका पता लगाया था, जो इसको सबसे पहले देखा था, कोलिकर नाम का एक वैज्ञानिक था, वही देखा था mitochondria को कब? 1880 ईस्वी में। उसके बाद इसमें अपना खुद का डीएनए और राइबोसोम होता है। Cell में जो होता होता ही है, mitochondria में खुद का डीएनए और राइबोसोम होता है, समझ गए। उसके बाद इसका कार्य क्या है? पहला कार्य है इसका मुख्य कार्य क्या है? ऊर्जा का निर्माण कर एटीपी के रूप में संचित करके रखता है। ऊर्जा होता है उसको क्या करता है? एटीपी के रूप में बदलकर संचित करके रखता है, जमा करके रखता है। उसके बाद दूसरा है यह क्रेब चक्र है, यानी क्रेब साइकिल का कोश की श्वसन का मुख्य स्थान है, जिसमें एटीपी का निर्माण होता है, इसमें ही एटीपी का निर्माण होता है। नेक्स्ट टॉपिक हमारा है पादप एवं जंतु कोशिका में अंतर, जिसको बोलते हैं प्लांट Cell और एनिमल Cell में अंतर। दोनों में अलग अलग अंतर है। बताए थे पादप Cell और प्लांट Cell के बारे में। तो प्रकाश संश्लेषण तो क्लोरोप्लास्ट होता है इसमें। पादप Cell में जो होता है क्लोरोप्लास्ट होता है, जिसे कि ये क्या करता है, प्रकाश संश्लेषण करता है अपना भोजन बना, ये बनाने के लिए। एनिमल Cell में जो होता है क्लोरोप्लास्ट नहीं होता है, क्योंकि हम लोग जैसे हम लोग हैं, हम लोग भी क्या है एनिमल किंगडम में ही आते हैं, तो एनिमल Cell हम लोगों में भी होता है। एनिमल Cell में क्या होता है, क्लोरोप्लास्ट नहीं होता है। हम लोग हम लोगों का जो शरीर का जो Cell है वो अपना भोजन खुद से नहीं बनाते हैं, हम लोगों के द्वारा खाया हुआ भोजन से ही इसको ऊर्जा मिलता है। लेकिन प्रकाश संश्लेषण जो करता है पादप का Cell जो होता है, जैसे पेड़ पौधा में हो गया, पेड़ पौधा क्या करता है अपना भोजन स्वयं बनाते हैं सूर्य के प्रकाश से, इसीलिए इसमें क्लोरो क्लोरोप्लास्ट होता है। उसके बाद आकार में आकृति निश्चित करने के लिए भी कोशिका भित्ति होती है, इसमें इसमें कोशिका भित्ति नहीं होता है। रिक्तियाँ उपस्थित एवं बड़ी होती है, इसमें रिक्तियाँ नहीं होती और बहुत ही छोटी छोटी होती है। लाइसोसोम नहीं होते हैं। मेन है क्या, प्लांट Cell में लाइसोसोम नहीं होते हैं और एनिमल Cell में लाइसोसोम होते हैं। प्लांट Cell में लाइसोसोम नहीं होते हैं, एनिमल Cell में लाइसोसोम होते हैं। कोशिका मुख्यतः कैसा होता है, चतुर्भुज होता है, चार आकार वाला होता है कोशिका, इस तरह का।
इस तरह के कोशिका होते हैं प्लांट Cell में। और गोल्जी उपकरण पूर्णतः विकसित नहीं होता इसमें। इसमें जो होता है कोशिका विभिन्न आकार का हो सकता है, इसमें किसी भी तरह का हो सकता है, जैसे गोल भी होता है, चकोर भी होता है, किसी भी तरह का भी इसमें कोशिका हो सकते हैं एनिमल Cell में। और गोल्जी उपकरण उपस्थित होता है और पूर्ण रूप से विकसित होता है। ये हो गया। चलिए अब देखते हैं एक बार कि क्या क्या पढ़े हैं इस चैप्टर में। सबसे पहले कोशिका था, कोशिका में कोशिका भित्ति होता है, कोशिका झिल्ली, इसके बारे में कोशिका दो प्रकार के होते हैं, prokaryote और eukaryote. eukaryote में दो होते हैं, पादप कोशिका और जंतु कोशिका। prokaryote के बारे में बताते हैं, अनडेवलप्ड Cell इसको बोलते हैं, इसको डेवलप्ड Cell बोलते हैं। उसके बाद जीव जो है, बताए थे जीव के बारे में, जीव एक कोशिकीय होते हैं, दूसरा बहुकोशिकीय होते हैं। बहुकोशिकीय में मनुष्य, पेड़, गाय हो गया, ये सब हो गया, बहुत मल्टी सेलुलर हो गया, ये हो गया पैरामीशियम, अमीबा और बैक्टीरिया, ये unicellular हो गया, ये हो गया, इतना हो गया। ये आज हम लोग पढ़े हैं इस टॉपिक में, इस चैप्टर में Cell के बारे में। आई हो, I hope कि ये पूरा वीडियो आपको, आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर फिर भी कहीं दिक्कत है तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।